हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे कूटू आटे की पकौड़ी व्रत के लिए। तो अभी चाय हमने बना के रख लिया है। चाय के साथ आज हम कूटू के आटे की पकौड़ी बनाएंगे। तो कूटू के आटे की पकौड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम चटनी पीस लेते हैं।
ये हमने दो टमाटर और छोटा सा टुकड़ा अदरक ले लिया है और दो हरी मिर्च ले लिया है, वो हमने मिक्सी जार में डाल दिया है। थोड़ी सी धनिया हमने धुल के साफ़ करके रख ली थी, वो भी मिक्सी जार में ऐड कर दिया। थोड़ा सा सेंधा नमक ऐड कर दिया है। अब इन सब चीज़ों को हम एक साथ जो है मिक्सी में पीस लेंगे, चटनी तैयार कर लेंगे इसकी। तो ये चटनी हमारी बन गई है, चलिए हम आपको दिखाते हैं। चटनी हम निकाल लेते हैं एक कटोरी में। देखिए चटनी हमारी तैयार हो गई है। चलिए तब तक हम आलू ले लेते हैं। चार से पाँच उबला हुआ आलू हमने ले लिया है। आलू हमारी थोड़ी गर्म है तो इसीलिए थोड़ा एक साथ में नहीं मैश कर पा रही हूँ। अब ये आलू हमारी हो गई है, इसको हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसमें हम अपना मिक्स करेंगे जो हमने हरी मिर्च कट करके रखी थी, थोड़ी सी धनिया की पत्ती, सेंधा नमक, और कोई मसाले हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। एक चम्मच हम ये अपनी टमाटर की चटनी ऐड कर देते हैं। इससे इस पकौड़ों में टमाटर का और अदरक का दोनों चीज़ का फ्लेवर आ जाएगा और थोड़ा मिर्ची का भी आ जाएगा। वैसे तो मिर्ची मैंने इसमें डाली है, तो ये सब हमने ऐड कर दिया है। अब इसको आप अपने अनुसार शेप में बना सकते हैं। मैं छोटे-छोटे, जैसे आप ब्रेड रोल बनाते हैं तो मैं रोल का शेप देते हुए बना रही हूँ। आप चाहें तो छोटी-छोटी टिक्की का शेप दे के बना लें आप इसको। उसमें इसको हम रोल करने के लिए जो हम यहाँ पे ले रहे हैं आटा, ये कुटू का आटा है। कुटू का आटा हमने एक कप ले लिया है। इसमें हमने पानी ऐड कर दिया है आधा कप और थोड़ा सा सेंधा नमक ऐड कर दिया है। बाकी कुछ इसमें नहीं ऐड करेंगे। और ये बहुत स्टिकी होता है आटा, बिल्कुल स्लिप करता है, तो इसको आप पतला नहीं घोलिए। अगर पतला घोलेंगे तो बैटर उस पर रुकेगा ही नहीं, तो बहुत गाढ़ा घोलिए। और मैंने इतना ही आटा घोला है फ्रेंड्स, इसमें भी हमारे बच जाते हैं, बहुत कम लगता है आटा ये, बिल्कुल आधी कटोरी, इतने सारे ब्रेड रोल में आधी कटोरी आटा भी नहीं लगता है। तो मैं आपको दिखाती हूँ एक ब्रेड रोल अभी रोल करके देखिए। अभी ये थोड़ा सा पतला है, इसमें थोड़ा सा मैं और आटा मिलाऊंगी। अब इसको मैं फ्राई करूँगी। ये सारे हमने रोल करके रख लिए हैं। ये हमारे कम से कम नौ दस पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं, रोल करके रख लिए हैं। अब इससे हम पकौड़े बनाएंगे। फ्रेंड्स, हमने बहुत थोड़ा सा घी कढ़ाई में डाला है। अगर आप ज़्यादा घी डालेंगे तो आप डालेंगे और आपके पकौड़े उसमें डूब जाएंगे, तो आपके पकौड़ों की स्किन बिल्कुल भी निकलेगी नहीं, वो एक जैसी सेट रहेगी। मुझे थोड़ा कम तेल में ही जल्दी से फ्राई करना है तो मैंने घी डाला है क्योंकि अब व्रत का है तो बहुत ज़्यादा घी बर्बाद नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए हम थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर हमको घी डालना पड़ रहा है कि ऊपर की जो परत है पकौड़ों की वो भी अच्छे से पक जाए। और जब हम इसको कढ़ाई में डालते हैं, घी हमारा जब कम रहता है कढ़ाई में तो वो नीचे से मतलब सेट हो जाता है तो थोड़ा इधर उधर निकल जाता है। उसके लिए आप टेंशन ना लें, व्रत वाले पकौड़े आप कम घी में ही बनाइए, ये बनते उतने ही कुरकुरे हैं और खाने में उतने ही टेस्टी लगते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं, बहुत कुरकुरे हैं। तो अभी हम आपको दिखाएंगे, हमने पकौड़ा सारा अपना तैयार कर लिया है। ये तीन पकौड़े और बचे हैं, इसको भी हम निकाल लेते हैं, अभी आपको प्लेट में दिखाते हैं। और ये बहुत अच्छा बनके तैयार होता है फ्रेंड्स। देखिए हमने बहुत थोड़ा घी कढ़ाई में डाला था, इसी वजह से ये एक दूसरे से चिपक जा रहे थे पकौड़े। अगर आप ज़्यादा तेल में या ज़्यादा घी में तलेंगे, जैसे जो लोग मूंगफली का तेल या और कुछ खाते हैं व्रत में, तो वो लोग ज़्यादा डाल के फ्राई कर लें। मैं सिर्फ देसी घी खाती हूँ तो इसीलिए मैं थोड़ा-थोड़ा यूज करती हूँ। तो ये मैंने सारा तैयार करके रख लिया है पकौड़े फ्रेंड्स, और बहुत अच्छे बने हैं। चलिए हम इसकी प्लेटिंग करते हैं। टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इन पकौड़ों का, हमारे घर में सबको बहुत पसंद है ये। मैं बहुत बनाती हूँ टमाटर की चटनी के साथ, सब लोग बहुत पसंद करते हैं इसको। दही, आपको दही लेना है तो दही के साथ ले लीजिए। मैं आज इसको चाय के साथ बनाया है मैंने सुबह नाश्ते में। तो पकौड़े हम सारे हमारे रेडी हो गए हैं, हम निकाल के रख देते हैं। देखिए एकदम से बहुत अच्छे लगते हैं ये, खाने में भी टेस्टी लगते हैं। आप इसमें मूंगफली भी ऐड कर सकते हैं, आलू में बीच में अगर आपको पसंद हो डालना चाहें तो आप मूंगफली भी डाल सकते हैं, वो भी अच्छी लगती है भुनी हुई। तो देखिए फ्रेंड्स पकौड़े हमने निकाल दिए हैं प्लेट में। चलिए अब हम चाय निकाल, हमने बताया था आपको कि चाय मैंने बना के रख लिया है, बस हमें पकौड़े निकालने थे। तो चाय भी हम निकाल लेते हैं। चाय हमने केतली में छान के रख लिया था। मैंने स्टील की केतली में चाय छान के रख लिया है क्योंकि मुझे गरम वाली केतली के चाय का टेस्ट नहीं अच्छा लगता है।
देखिए कितने अच्छे कुरकुरे बने हैं और इसको हम एक तोड़ के आपको दिखाते हैं अभी। ये देखिए, ये पकौड़े अंदर से ऐसे आएंगे, देखिए बहुत अच्छे बने हैं। तो ये फ्रेंड्स हमारी चाय और ये कुट्टू के आटे के पकौड़े रेडी हो गए हैं। हमने आपको तोड़ कर दिखाया है, आप भी बनाइए। ये देखिए चटनी के साथ में इसको खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। आप भी बनाइए और बनाकर खाइए, हमें बताइए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। चाय हमारी रेडी हो गई है तो हम तो चलते हैं चाय पीने, आप लोग भी पकौड़े बनाने की तैयारी कीजिए।